Miui 14 just China में अभी लॉन्च हुआ है, जिसका मैंने आपको पूरा डेडिकेटेड वीडियो दिया है पोको एफ फोर और Mi 11X के ऊपर। तो आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, लेकिन उतना ज़्यादा हैप्पीनेस नहीं मिला क्योंकि काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे ऐड होनी थी लेकिन नहीं हुई। बट इसके कुछ सिस्टम के ऐप्स के अपडेट निकल के सामने आए हैं जो कि आप अपने MIUI 13 के ऊपर आसानी से डाल सकते हो। और आज की इस वीडियो में मैं आपको वही बताने वाला हूँ, जो कि यहाँ पे आप देख पाओगे कि हमारा Camera है, Security app है जो कि दो है, एक ग्लोबल का है, एक चाइना वाला जो कि 13 का है। उसके बाद यहाँ पे System Launcher है जो कि MIUI 14 और साथ साथ यहाँ पे अपडेटर है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि इन्हें डालने के बाद आपको क्या-क्या चेंज नज़र आते हैं आपके MIUI 13 वाले डिवाइसेज के ऊपर। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और पसंद आता है तो लाइक करेगा और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब। सबसे पहले आप देखो यहाँ पे MIUI 14 का जो System Launcher है उसका वर्जन आपको दिखाई देता है 4.39.99 समथिंग, और वही यहाँ पे वर्जन है जो कि मैंने इस फ़ोन में जो डाल रखा है। तो इसे सिंपली इस तरीके से क्लिक करके आप अपने फ़ोन में अपडेट कर सकते हो। टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि आपका ग्लोबल का है तो आप चाइना का लॉन्चर डाल रहे हो, तो ग्लोबल या इंडिया या चाइना वाला सारा System Launcher एक ही होता है, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। तो आप डाल लेना, बट आपको फिर भी टेंशन है तो आपकी मर्जी है, ठीक है। यहाँ पे डाल लिया। अब सबसे पहले मैं यहाँ पे MIUI 14 के अंदर क्या-क्या लॉन्चर के अंदर चेंज नज़र आते हैं वो दिखाता हूँ। उसके बाद ग्लोबल में जो कि Android 12 और MIUI 13 है उसमें क्या दिखाई जाता है वो दिखाऊंगा। यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको विजेट्स का यहाँ पे साइन देखने को मिलता है। उसके बाद एडिट आइकन का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि MIUI 14 का मोस्ट इंटरेस्टिंग और सबसे बड़ा चेंज वाला ये फीचर्स है जो कि लॉन्चर में देखने को मिला। साथ साथ रिसेंट पे आने के बाद आपको टॉप पे दिखाई देता है फ्री मेमोरी, टोटल रैम और मेमोरी एक्सटेंशन, जो कि काफ़ी सही है। और ये मेरे पास है जो कि Mi 11X, और सेम मेरे पास दूसरा डिवाइस है जो कि हमारा पोको F4 है, जिसके अंदर सेम लॉन्चर डला हुआ है और यहाँ पे भी वही सारी चीज़ें देखने को मिलती है। लेकिन यहाँ पे रिसेंट पे आने के बाद सिर्फ और सिर्फ टोटल रैम और फ्री रैम दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ पे फ्री जो एक्सटेंशन मेमोरी है वो शो नहीं कर रहा। तो ये जो फीचर्स है ना, कई बार डिवाइस के अनुसार लॉक रहता है या फिर OT update आएगा जब ये अनलॉक हो जाएगा। तो ये भी सेम चीज़ है जो हमें ग्लोबल वाले फ़ोन के अंदर दिखाई देता है जब हम अपने लॉन्चर को अपडेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखो कि लॉन्चर में सेम उसी तरीके से दिखाई दे रहा है जो कि पोको F4 में दिखाई दिया। तो मैं भी जब इस फ़ोन के लिए नेक्स्ट अपडेट आएगा OTA का, तो शायद ये अनलॉक हो जाए और सेम Mi 11X जैसा यहाँ पे टोटल चीज़ें शो करने लगे। बट फिलहाल के लिए ये अभी है नहीं। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि MIUI 14 में आपको विजेट का सपोर्ट मिलता है, जबकि 13 में अभी तक आया नहीं है। तो ये लॉन्चर अपडेट करने के बाद भी चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलती। तो मे बी इन फ्यूचर ये ऑटो अनलॉक हो जाएगा अगर आप अभी कभी System Launcher को अपडेट कर लेते हो तो, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा कुछ चेंज दिखाई नहीं देता, सारे फीचर्स पहले जैसे ही हैं, बस आपका लॉन्चर है जो अपडेट हो चुका है। और यहाँ पे स्मूथनेस में भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज आपको देखने को मिलेगा, जो कि आपको रियल में फील होने वाला है। और ये अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और मैं आपको यहाँ पे वर्जन भी दिखा दूँ जो अपडेट कर रखा है मैंने, वो है हमारा MIUI 14 और Android 13 का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ लॉन्चर तो ये आ जाता है, देख सकते हो सेम वर्जन है जो कि मैंने अभी आपको जो 14 में शो किया था।
तो इस तरीके से आप इसे अपडेट कर लेना, थोड़ा बहुत में भी एक्स्ट्रा चेंज आपको दिखाई दे दे किसी किसी फ़ोन के अंदर और किसी किसी में ना भी दिखाई दे, और आप चाहो तो यहाँ से उसे अनइंस्टॉल भी है जो कर सकते हो। अब बात करते हैं दूसरे System App Update के ऊपर कि उसमें क्या आपको दिखाई देता है चेंज, ठीक है। तो ये है हमारा अपडेटर जो कि MIUI 14 का है। तो ऐसे डालने के बाद कोई एडवांटेज आपको नहीं मिलने वाला, क्योंकि अपडेटर आपका 13 का ही रहेगा, उसमें 14 नज़र नहीं आएगा। लेकिन हाँ, ये लेटेस्ट वाला ज़रूर हो जाएगा। तो इन फ्यूचर जो भी अपडेट आएगा वो आसानी से उसके पैकेज वगैरह है जो आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल हो जाएंगे। क्योंकि कई बार कुछ लोग कंप्लेन करते हैं कि भाई हम जब भी अपडेट करते हैं तो DOWNLOAD नहीं हो पाता, या DOWNLOAD होने के बाद इंस्टॉल नहीं होता, एरर शो करता है। तो वैसे में अगर आपका अपडेटर अपडेटेड रहेगा तो फाइल को अपडेट करने में आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो ये बस छोटा मोटा अपडेट है जो कि आप चाहो तो करो, अदरवाइज आप इग्नोर है जो कर सकते हो। और सेम इसे सिक्योरिटी में जाके अनइंस्टॉल भी है जो आप कर पाओगे। अनदर आता है हमारा Camera, जो कि 4.5 का लेटेस्ट वाला वर्जन है, जो कि अभी फिलहाल है जो सभी को देखने को मिल रहा है MIUI 14 के अंदर। तो बहुत सारे लोग कंप्लेन कर रहे थे भाई उनका लाइका का Camera काम नहीं कर रहा है या फिर लेटेस्ट वाला Camera काम नहीं कर रहा है, तो ये आपका आसानी से इंस्टॉल हो जाएगा। जो कि मे बी आपने इसका UI पहले ही चेक कर लिया होगा, बट मैं आपको फिर से यहाँ पर दिखाया तो हमारे MIUI 14 वाला डिवाइस के अंदर, जहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स का व्यू नीचे की ओर देखने को मिलता है और बाकी ये सारी फाइल आपको देखने को मिल जाती है, जो कि ये लुक आपने पहले से देख रखा है। बट ये जो लुक है ना एक्चुअली में MIUI 14 के लिए बनाया गया था, जो कि कुछ डिवाइसेज को पहले ही जो मिल गया था। जो कि आप यहाँ पे देखो, अगर मैं इसके अबाउट पे जाता हूँ तो आपको दिखाई देता है 4.5 का Camera, जिसका APK मैं यहाँ पे ले रखा हूँ, और इसे भी आप सिंपली इस तरीके से क्लिक करके अपने फ़ोन के कैमरे पे जो अपडेट कर सकते हो। और ये ऑफिशियल APK है, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं कि आपका Camera ख़राब हो जाएगा। Camera ख़राब का जो प्रॉब्लम आ रहा है ना, वो हार्डवेयर बेसिस पे है, जो कि मैन्युफैक्चर की वजह से डिफेक्ट आया है, जो कि कभी-कभी ख़राब हो जा रहा है। तो कोई सिंपल APK से आपका फ़ोन ख़राब होने वाला नहीं है, बट फिर भी आप टेंशन लेते हो तो मत डालना, ये डिपेंड करेगा आपके ऊपर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे MIUI 14 का लुक आ गया, जो कि डॉक्यूमेंट्स हमें नीचे की ओर देखने को मिल रहा है, वीडियो इधर है और बाकी पोर्ट्रेट वगैरह। तो इसमें ज़्यादा कुछ चेंज नहीं हुआ और शार्पनेस में भी कोई खास इंक्रीजमेंट देखने को नहीं मिलेगा, बस एक छोटा सा नया सा लुक आ जाएगा जो कि लेटेस्ट Camera का है। तो अगर आप पहले से लाइका भी डाल रखे हो या कोई अदर Camera ना, तो उसके ऊपर ये अपडेट हो जाएगा, क्योंकि ये सबसे लेटेस्ट वर्जन है और इससे लेटेस्ट अपडेटेड वर्जन अभी तक कोई आया नहीं है। और आप चाहो तो सेम यहाँ से अनइंस्टॉल कर सकते हो। और इसका जो आइकन आप देखो ये कैमरे का, ये बिल्कुल ही लाइका वाला फील देता है, क्योंकि लाइका में रेड डॉट दिखाई देता था जैसे कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जबकि नॉर्मल में नहीं दिखाई देता था। तो यहाँ पे रेड डॉट भी आपको जो दिखाई देने लगेगा इस वाले कैमरे के अंदर। अनदर आता है हमारा लास्ट फाइल जो कि सिक्योरिटी का है, जो कि एक MIUI 14 प्लस Android 13 का और दूसरा यहाँ पे MIUI 13 और Android 12 का है। तो इनमें से मैं तो सजेस्ट करूँगा कि आप इसका ग्लोबल ही यूज करना, क्योंकि अगर आप चाइना वाला डालते हो ना तो कुछ फीचर्स काम नहीं करते ग्लोबल वाले डिवाइस के अंदर, जबकि बाकी अदर फाइलें काम कर जाती है। तो सिंपली इसके लिए क्या करना है, जो भी आपको ज़रूरत पड़ती है उसे आपको DOWNLOAD करके इस तरीके से अपडेट कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर। और मे बी आप पहले से चाइना वाला डाल रखे और ग्लोबल वाला डालोगे तो इंस्टॉल ना हो तो अपने Security ऐप को एक बार अनइंस्टॉल जरूर कर लेना। तो देखो यहाँ पे इंस्टॉल हो गया ग्लोबल वर्जन। जहाँ पे हम बैटरी के अंदर आते हैं तो आप देखो यहाँ पे टेम्परेचर अब आपको क्या दिखाई दे रहा है, नॉर्मल, जबकि पहले परसेंटेज ये शो करता था।
तो यहाँ पे जो लेटेस्ट ग्लोबल का अपडेट आया ना, उसमें भी परसेंटेज को हटा दिया गया है फिलहाल के लिए, पता नहीं कब तक लेके आया जाएगा। बट इसके अंदर थोड़ा बहुत बग वगैरह फिक्स किए गए और थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट है जो किया गया है। तो इसे बस सिंपली आप अपडेट कर सकते हो, जिससे आपका थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट आ जाएगा बैटरी वगैरह का। लेकिन हाँ, यहाँ पे वही टेम्परेचर से रिलेटेड इशू देखने को मिलेगा, जो कि ये सेम टाइप का आपको फीचर्स देखने को मिलता है चाइना वाले के अंदर। और चाइना वाले Security app के अंदर एक और नया फीचर्स है जो कि अभी फिलहाल ग्लोबल यूजर्स में एक्टिवेट नहीं हो रहा है, वो दिखाता हूँ मैं क्या, लेकिन सबसे पहले उसे अपडेट कर लेते हैं जो कि 7.3.6 है। तो ये चाइना वाला है, ठीक है। तो ये भी सिंपली है जो इंस्टॉल हो जाएगा आपके फ़ोन के अंदर और अपडेट हो जाएगा। और अगर मैं यहाँ पे MIUI 14 के अंदर Security app दिखाऊँ तो यहाँ पे लेके चलता हूँ मैं सिक्योरिटी और बैटरी के अंदर। तो आप देखोगे कि यहाँ पे आपको बॉक्स नज़र आ रहे हैं, जिस पर टैप करने के बाद पूरा डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाता है कि आपको बैटरी को चार्ज कैसे करना है, बैटरी का हेल्थ कैसा है, उसे सही कैसे कर सकते हो। ये सारा इन्फॉर्मेशन है ना जो MIUI 14 में अनलॉक हो रहे हैं, लेकिन इसे अगर आप 13 पे डालते हो तो ये अनलॉक नहीं हो रहा। तो ये शायद आने वाले टाइम में हमें देखने को मिले हमारे फ़ोन के अंदर, बट स्टिल देखने को ये नहीं मिलता। लेकिन बस एक छोटा सा चेंज जो कि बैटरी एंड परफॉर्मेंस की जगह सिर्फ आपको बैटरी दिखाई देता है और बाकी सब कुछ वही देखने को मिलता है। और हाँ, ये जो चाइना वाला Security app है इसमें आपका गेम टर्बो ठीक से काम नहीं करता है। गेम टर्बो का जो टूल बॉक्स है साइड बार, वो वर्किंग नहीं रहेगा। ये एक सबसे बड़ा पंगा रहता है चाइना वाला Security app के अंदर, जो कि पहले ऐसा नहीं था। लेकिन अभी फ़िलहाल क्या हुआ है कि जो चाइना का Security app है उसे अपडेट कर दिया गया है वही 4.0 के साथ, और जबकि ग्लोबल है जो 5.0 के साथ चला गया है। तो एक तरीके से चाइना वाला जो Security app है एक तरीके से समझ लो कि downgrade है टूल के यूआई के कंपैरिजन में, इसकी वजह से ग्लोबल पे ठीक से काम नहीं कर पाता है। तो इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा कि आप भाई ग्लोबल वाला ही यूज करो, चाइना वाला मत डालो। देख सकते हो यहाँ पे हमारा गेम टर्बो का बार सामने नहीं निकल रहा है और मैं इसे दो तीन बार ट्राई करूँ तो ये क्रैश कर जाता है, जबकि ग्लोबल के साथ ये पंगा नहीं आता। तो सिंपली आप इसे मत यूज करो, डायरेक्ट आप यूज कर चुके हो, इंस्टॉल कर चुके हो तो अनइंस्टॉल कर देना। अनइंस्टॉल करते ही आपका जो डिफ़ॉल्ट वाला है वो आ जाएगा, जिसमें आपको बैटरी एंड परफॉर्मेंस फिर से दिखाई देगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि टेम्परेचर का परसेंटेज भी आ चुका है, लेकिन ये काफ़ी ओल्ड वर्जन है, जिसे आप चाहो तो अपने अपडेटर से जाके अपडेट कर लेना, या फिर जो लेटेस्ट वाला आप यूज करना चाहते हो ना उसे आप अपडेट कर सकते हो। DOWNLOAD लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में ही, जो कि हमारा ग्लोबल वाला 7.2 है। लेकिन हाँ, इसमें आपका परसेंटेज हट जाएगा और वहाँ पे फिर से कूल, वार्म और नॉर्मल शो होने लग जाएगा, जस्ट लाइक चाइना वाला। तो पता नहीं है कब तक फिक्स होगा, इसका कोई भी अभी तक है जो कोई न्यूज़ वगैरह नहीं है, लेकिन जब भी फिक्स होगा मैं आपको जो भाई रिव्यू प्रोवाइड कर दूंगा। तो आज के यही थे टोटल छोटे मोटे सिस्टम ऐप्स के अपडेट जो कि MIUI 14 के थे। और एक्चुअली में MIUI 14 के अंदर कोई बिग चेंज आया नहीं है, इसलिए हमें MIUI 13 के ऊपर भी कोई बिग चेंज देखने को अभी नहीं मिल रहा सिस्टम ऐप को अपडेट करने के बाद भी। बट ऐसा कुछ अपडेट आता है जो कि आपको बिग चेंज प्रोवाइड करे तो मैं उसके लिए वीडियो दूंगा, तो प्लीज़ वेट करना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।